केप ग्रोइंग की तरव से आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है केप ग्रोइंग का उदेश्य है आप ये बच्चों की पढ़ाई में आपका सायोग करना ताकि पढ़ाई बोजिल ना होके बन जाए कुछ इंटरस्टिंग तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि बच्चों को हिंदी वियंजन किस तरीके से पढ़ाना है हिंदी भार्षा की शुरुवात होती है हिंदी वियंजनों से और सारी हिंदी भार्षा इन्हीं वियंजनों में समिट कर रह जाती है तो चलिए आज के स्वीडियों में देखते हैं हिंधी व 뛰न जनों का शुद्द शुद्द उचारन किस तरीके से करना है, ताकि बच्चे मज़ेधार तरीके से हिंधी भाषा को पढ़ना, लिखना शीख सकें तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की, वीडियो को पूरा देखना मत बूलेगा, क्योंकि ये बात है हमारे बच्चों की पढ़ाई की छ, छ से छाता, ज, ज से जहाज, ज, ज से जन्डा, एया खाली त, त से तमातर, ठ, ठ से ठठेरा, द, द से दम्रू, ध, ध से धोलक, अना खाली, अना खाली त, त से तर्बूज, थ, त से थर्मस, द, द से दवात, ध, ध से धनुष, न, न से नल, प, प से पतंग, भ, भ से फूल, भ से बक्री, भ से भवन, म से मचली य, य से यग्य, र से रसी, ल से लट्टू, व से वन, श से शल्गम, श से शटकोन, स स स सब्जी, ह से हिरन, ख से ख्षत्रिय, त्र से त्रिशूल, ग्य से ज्यानी वीडियो देखने के लिए और कीप ब्रुइंग के साथ जुरे रहने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद पढ़ते रहे, बढ़ते रहे